हद से ज्यादा तू प्यार कैला राजा, देहिया के हमरा बेकार कैला राजा, तब भैनी नौवे महीना पर माई, अरे जाए राजा हऊ माजा ना भेटाई। ये गाना एक दिन पहले सिंगर अवधेश प्रेमी यादव के यूट्यूब चैनल की ओर से आया है। तीन मिनट उन्नीस सेकंड की इस वीडियो में अवधेश प्रेमी यादव के हरकतों को आप देख लेंगे तो आपका दिमाग खराब हो जाएगा। भोजपुरी सिंगर अवधेश प्रेमी यादव के इस वीडियो को देखने के बाद आपको भी लगेगा कि अवधेश प्रेमी का ये गाना कहीं न कहीं भोजपुरी सुपरस्टार खेसारी लाल यादव के तेल गाने से प्रभावित है। जैसा खेसारी लाल यादव अपने तेल गाने के वीडियो में यामिनी सिंह के साथ अजीबो गरीब हरकत करते नजर आए, सेम वैसे ही अवधेश प्रेमी यादव ने अपने इस गाने की वीडियो में सारी हदें पार कर दी है। सुनने में आपको अवधेश प्रेमी का ये गाने का बोल उतना अश्लील नहीं लग रहा होगा, लेकिन जब आप अवधेश प्रेमी के गाने का वीडियो देखेंगे तो आपको भी समझ आएगा कि अवधेश प्रेमी कितने अश्लील हैं। अवधेश प्रेमी का ये गाना कितना अश्लील है ये आपको तभी समझ आ जाएगा जब आप अवधेश प्रेमी के इस गाने का पोस्टर देखिएगा, जिसमें अवधेश प्रेमी यादव अपनी को एक्टर्स के ब्लाउज में घुसे हुए नजर आ रहे हैं। बाकी अवधेश प्रेमी का एक गाना और सुन लेते हैं, फिर आगे की बातचीत शुरू करते हैं। तो आज ही अवधेश प्रेमी यादव का ये गाना आया है जिसमें अवधेश प्रेमी यादव गाए हैं कि भले हैप्पी न्यू ईयर ना बोलब, बाकी तोहरा पर फेर नहीं डोलब, काहे करेली गुमान बात सुन खोली कान, अपना आप के बुझत ताड़े फाइन, माल के लगा दे हब लाइन रे छौड़ी, नया साल में लगा दे हब लाइन। अवधेश प्रेमी यादव अपने इस गाने में इस बात का दावा करते हैं कि उनके पास लड़कियों की कमी नहीं है, आने वाले नए साल में वो लड़कियों का लाइन लगा देंगे। एक तरफ भोजपुरी इंडस्ट्री का माहौल एकदम बदला हुआ है। भोजपुरी का कोई भी छोटा या बड़ा कलाकार डरा हुआ, सहमा हुआ है, क्योंकि खेसारी लाल यादव की बेटी के नाम के ऊपर गाना गाने वाला पंकज सिंह पुलिस की गिरफ्त में है। ऐसे में भोजपुरी इंडस्ट्री में एक डर का माहौल दिख रहा है। वो सारे कलाकार जो किसी भी कलाकार की बहन, बेटी या समाज की माँ बहनों के नाम पर गाना गाए थे, वो सब इस बात से डर गए हैं कि कहीं पंकज सिंह के साथ जो हो रहा है वो उनके साथ भी ना हो जाए। ऐसे में कोई कलाकार लाइव आकर माफी मांग रहा है तो छोटू चिंगारी जैसा युवा सिंगर वीडियो बनाकर अपनी गलतियों के लिए सॉरी हो रहा है। ऐसे में खेसारी लाल यादव की टीम मेंबर द्वारा इस बात का दावा किया जा रहा है कि पांच लोग और ऐसे हैं जो टारगेट में हैं, जिनको जल्द ही जेल भेज दिया जाएगा। ऐसे में भोजपुरी के टुटपुंजिया कलाकार जो कभी समाज की बहन बेटियों के नाम पर गाना गाए थे, वो सारे कलाकार सोच रहे हैं कि कहीं उन पांच लोगों के नाम में उनका नाम भी तो नहीं है। और कहीं ना कहीं ये डर जायज भी है, क्योंकि भोजपुरी इंडस्ट्री में एक दो नहीं जाने कितने ऐसे कलाकार थे जो खेसारी के विवाद में गायक बनकर उभरे थे और समाज की कई बहन बेटी या खेसारी के ऊपर गाना गाए थे। खैर, भोजपुरी में एक तरफ जहां ऐसे कलाकारों के ऊपर इतना स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जा रहा है, वहीं दूसरी ओर अवधेश प्रेमी यादव को इन सब बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता है और वो अभी भी समाज की बहन बेटियों को अपनी माल बता रहे हैं और इस बात का दावा कर रहे हैं कि आने वाले नए साल यानी 2023 में वो माल का लाइन लगा देंगे।
खैर, आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सब बातों पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Jhamajham Bhojpuri. भोजपुरी सुपरस्टार खेसारी लाल यादव की बेटी के नाम पर जो भी गाना गाया था वो वाकई निंदनीय था। ऐसी नीच हरकत को किसी का भी समर्थन नहीं मिलना चाहिए। ऐसे में खेसारी लाल यादव ने एक्शन भी लिया है, लेकिन दूसरी तरफ भोजपुरी इंडस्ट्री से अश्लीलता रुकने का नाम नहीं ले रहा है। भोजपुरी इंडस्ट्री में लगातार फैल रहे अश्लीलता ने भी दर्शकों की चिंता बढ़ा दी है। समाज की बहन बेटियों को अपने गानों में माल बोलकर अपने चरित्र का परिचय देने वाले इन गायकों को कब समझ आएगा कि एक तरफ जहां भोजपुरी में लोकगीतों की भरमार है, वहीं दूसरी ओर अश्लील गीतों का हर तरफ फैल जाना चिंताजनक है। जिस तरह से भोजपुरी समाज में अश्लीलता फैल रहा है, उसको देखकर तो नहीं लगता है कि भोजपुरी भाषा को कभी संविधान में दर्जा मिलेगा। आप इस बात से कितना भी मुकर लीजिए, लेकिन ये सच है कि भोजपुरी इंडस्ट्री में अश्लीलता सबसे ज्यादा है। जहां तक भोजपुरी इंडस्ट्री से अश्लीलता दूर करने की बात है, तो भोजपुरी इंडस्ट्री से अश्लीलता इसलिए भी दूर होनी चाहिए क्योंकि ऐसे ऐसे गानों से भोजपुरी समाज की छवि खराब होती है, बिहार की बदनामी होती है। भोजपुरी इंडस्ट्री के ऐसे ऐसे गानों से बिहार की संस्कृति का पता लगाया जा सकता है। अब सवाल यहाँ ये हो सकता है कि अश्लीलता के नाम पर दिमाग में भोजपुरी गाने ही क्यों आते हैं, या जब भी कहीं भोजपुरी गानों का जिक्र होता है तो वहाँ अश्लीलता शब्द क्यों जोड़ दिया जाता है। तो इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि यहाँ के गानों का कोई क्लास नहीं है। कोई भी बड़ा कलाकार आकर समाज की बेटी, बहन, भाभी, प्रेमिका को माल बोलकर निकल जाता है। ऐसे में छोटे कलाकारों का और हिम्मत बढ़ता है और वो अपने गानों में और वेरिएशन लेकर आते हैं और अपने गानों से गंध मचाते हैं। बाकी आपको इस पर क्या कहना है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक।